डेली करंट न्यूज में इस वक्त की खबर है, सड़क और राजमार्ग शिखर सम्मेलन का आयोजन। आज यानी 23 अगस्त को केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री ने FICCI Federation House में सड़क और राजमार्ग शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया। ये सम्मेलन का तीसरा संस्करण है। इसका आयोजन Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry यानी FICCI द्वारा किया जा रहा है। इस सम्मेलन की थीम है भारत में सड़क के बुनियादी ढांचे में तेजी, यानी accelerating the road infrastructure in India. इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री ने कहा कि रसद लागत को 16 प्रतिशत से घटाकर 10 प्रतिशत करना एक चुनौती है, जिसके लिए जलमार्ग, रेलवे, सड़क और विमानन के एकीकृत दृष्टिकोण की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि परियोजनाओं के लिए BOT, hybrid, EPC toll operate transfer capital जैसे निवेश के विभिन्न मॉडलों का उपयोग किया जा रहा है। साथ ही InvIT के नए मॉडल से छोटे निवेशकों से धन जुटाने में मदद मिलेगी और इससे छोटे निवेशकों को बेहतर रिटर्न प्राप्त करने में भी मदद मिलेगी। ये सम्मेलन भारत सरकार के राजमार्गों और विश्व स्तरीय सड़क बुनियादी ढांचे के प्रबंधन व कुशल संचालन के दृष्टिकोण के अनुरूप है। गौरतलब है कि भारत में संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क है। वर्तमान में 90 प्रतिशत यात्री और 80 प्रतिशत माल यातायात सड़कों द्वारा पूरा किया जाता है। FICCI यानी Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry की बात करें तो इसकी स्थापना 1927 में हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। ये गैर सरकारी गैर लाभकारी संगठन है और देश का सबसे बड़ा और सबसे पुराना शीर्ष व्यापारिक संघ है। ये भारतीय व्यापार संगठनों के संघ भारतीय व्यवसायों के विकास और वैश्विक प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने के लिए समर्पित है। ये सरकारी योजनाकारों और नीति निर्माताओं के साथ अनौपचारिक परामर्श व्यवस्था के माध्यम से भारत की आर्थिक नीतियों को प्रभावित करता है। ये संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी, विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ और विश्व बैंक जैसे बहुपक्षीय संगठनों के साथ भी संबंध रखता है। बात करें InvIT model की तो इसका पूरा नाम इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है। सेबी इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट विनियम 2014 के तहत भारत में InvITs का पंजीकरण और विनियमन किया जाता है। इसका उद्देश्य बुनियादी ढांचा क्षेत्र में निवेश की सुविधा प्रदान करना है। ये एक म्यूचुअल फंड की तरह है।